मित्रों, हम Startup Idea तो बना लेते हैं, बाद में पता चलता है कि यार इसकी तो डिमांड ही नहीं है, सप्लाई किसको करेंगे फिर। उससे थोड़ा और बाद में पता चलता है तो गवर्नमेंट का भी सपोर्ट चाहिए होता है। लेकिन आज हम ऐसे तीन स्टार्टअप्स की बात करेंगे जिनको गवर्नमेंट भी चाहती है कि ये और आगे बढ़े, क्योंकि अल्टीमेटली ना केवल आपके देश के लिए बल्कि ये पूरे वर्ल्ड के लिए एक गेम चेंजर Startup ideas होते हैं। और हाल ही में कुछ गवर्नमेंट इम्प्लीकेशंस भी हुए हैं जिसकी मदद से ये स्टार्टअप्स को और ज्यादा बूस्ट मिल सकता है। उसके लिए तो आपको ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। लेकिन अगर पहली बार इस चैनल पे आया तो यार सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो। ब्रेनस्टॉर्म आइडियाज हम देते रहते हैं आपको, मार्केटिंग के भी और बिजनेस के भी। और उसके साथ केस स्टडीज का आनंद एक नमक का काम करता है इस पूरे चैनल की मील के लिए। लेकिन खैर खाना बाद में खाते हैं, हम बढ़ते हैं अपने टॉप थ्री की तरफ। दोस्तों, जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उसके एक दिन पहले ही गवर्नमेंट ने एक नया इम्प्लीकेशन जारी किया है, या मार्केट में कह सकते हैं एक नई खबर आई है। गवर्नमेंट सोच रही है कि वो आगे आने वाले सालों में
हम सबसे जीवन को बड़े पैमाने पर प्रभावित करने वाला है, यानी हम सब के जीवन पर इसका असर होने वाला है, क्योंकि ये खबर आपके स्मार्टफोन, आपके स्मार्ट वॉच और आपके दूसरे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से जुड़ी है।
एक नए आविष्कार के बारे में बताएँगे जो अगर भारत में लागू हो गया तो उससे आपका जीवन बहुत ही आसान हो जाएगा।
कॉमन चार्जर पॉलिसी को जारी करे, जो कि कहलाता है one nation one charger policy. और इस पॉलिसी के अंडर जो भी जितने भी डिजिटल डिवाइसेस हैं, चाहे वो स्मार्टफोन हो, लैपटॉप हो, टैबलेट हो या कोई भी वेयरेबल डिवाइस हो, उसके लिए एक स्टैंडर्ड और यूनिवर्सल चार्जर होना चाहिए।
A few moments ago.
One nation one ration card की सब बात कर रहे हैं, One Nation One Charger की कोई बात करेगा?
यूरोप के 27 देशों में एक नया कानून आया है जिसके तहत वहाँ पर mobile phone, digital camera, keyboards और आपके ईयरबड्स जैसे तमाम उपकरण, चाहे वो किसी भी कंपनी के हों, एक ही चार्जर से अब चार्ज हो सकेंगे।
अगर ये सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट होता है तो इससे ई वेस्ट की जो प्रॉब्लम है वो एक बड़े स्तर पर खत्म हो सकती है। अगर कुछ रिपोर्ट्स की माने तो हर घर या अर्बन घर की मैं बात करूँ तो 10 से 14 अनयूज्ड चार्जर्स आपके घर में यूँ ही पड़े रहते हैं, जो एक ई वेस्ट का बड़ा कारण भी है। अगर रिपोर्ट्स की माने तो 22,700 टन ई वेस्ट था हमारा फिस्कल ईयर 2017 में, और ये फिगर बढ़ के 3,50,000 टन हो गया फिस्कल ईयर 2021 में, जहाँ पर सिंगल यूज प्लास्टिक को तो ऑलरेडी गवर्नमेंट बैन कर चुकी है, ई वेस्ट भी एक कंसिडरेशन में लिया जा रहा है। और अल्टीमेटली इसमें फायदा ना केवल गवर्नमेंट का, ना एनवायरमेंट का, बल्कि कंज्यूमर का भी होगा, क्योंकि
तो उससे आपका जीवन बहुत ही आसान हो जाएगा।
मल्टीपल चार्जर्स, मल्टीपल गैजेट्स के लिए एक सरदर्द है। तो इसलिए बहुत सी कंपनीज ट्राई आउट कर रही हैं कि वो एक चार्जर, एक सिंगल चार्जर बना सकें हर डिवाइस के लिए। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है जहां पर डिमांड इतनी ज्यादा है और सप्लाई इतनी कम है, तो ये अपने आप में ही एक बड़ी अपॉर्चुनिटी बन जाती है। और मेनली आपको यहाँ पर चाइनीज प्रोडक्ट्स ज्यादा देखने को मिलते हैं One Charger वन पॉलिसी के अंदर। लेकिन गवर्नमेंट बहुत तेजी से कोशिश करने वाली है और कोशिश कर भी रही है कि इंडिया में एक ऐसी कंपनी हो। अगर है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, वरना आपके लिए ये अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकता है। अब आप कहेंगे कि इसको करेंगे कैसे यार? देखो, इसको दो तरीके हैं। या तो आपको एक सॉकेट बेस्ड डैशबोर्ड बनाना पड़ेगा जहाँ पर सारे यूनिवर्सल केबल्स अटैच हो सके। जैसा हम दिवाली पे पिन बोर्ड नहीं लगाते थे, एक्सटेंशन बोर्ड, वैसे ही ये काम करेगा। और आपको एक अच्छा हिंट दूं, इसमें वायरलेस चार्जिंग का जो है वो ज्यादा स्कोप दिखाई देता है, क्योंकि वहां पर आपको कोई भी फिजिकल हार्डवेयर इंसर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती आपके डिवाइस के अंदर। तो यहाँ पर वायरलेस चार्जर्स की भी बहुत ज्यादा मांग बढ़ने वाली है और इसलिए आप देखते हैं बहुत सी कंपनीज जो है अपने सारे वेरिएबल डिवाइसेस, गैजेट्स सभी में वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन अब देने लगी है। धीरे धीरे से ही, भले ही स्लो होता है लेकिन एक यूनिवर्सल स्टैंडर्ड आपको दिखाई दे देता है उसमें। तो आपके पास दो ऑप्शन हो गए, अब कौन सा चूज करना है वो कमेंट करके बताना। बढ़ता हूँ अपने टॉप टू की तरफ। Fertilizer Sticks, ये एक बहुत बड़ा टर्न अराउंड हो सकता है फार्मिंग के अंदर भी और प्राइवेट प्रॉपर्टी में आप जो गार्डनिंग करते हैं उसके लिए, और अल्टीमेटली ये एनवायरमेंट के लिए भी होगा। हम सभी जानते हैं कि फर्टिलाइजर्स को कैसे बनाया जाता है, कैसे यूज किया जाता है, लेकिन फर्टिलाइजर को प्लांट्स में डालने की भी एक अच्छी टेक्निक होती है और आपको पता नहीं होता उसको कैसे किया जाता है। और घर पे आप फर्टिलाइजर बनाना चाहते नहीं, आप जाते हैं किसी नर्सरी के पास, वहां से फर्टिलाइजर लेके आते हैं और फिर गार्डनिंग करते हैं। फार्मर्स को भी पहले फर्टिलाइजर पूरा तैयार करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, उसके बाद वो फर्टिलाइजर बन के तैयार होता है। लेकिन Fertilizer Sticks जो है इसमें एक बहुत बड़ा रोल निभाता है, जहाँ पर आपको सिर्फ अपने पौधों के अंदर एक स्टिक लगानी है और एक महीने के लिए आपका पूरा प्लांट बेस जो है वो फर्टिलाइज होता रहेगा सिर्फ एक स्टिक की मदद से। और इसको बहुत सी कंपनीज प्रेफर भी करते हैं और इसका एक ही यूएसपी है, आपका टाइम मैनेजमेंट, और एक हद तक आलस भी कह सकते हैं, जिसकी वजह से आप जोमेटो और स्विगी से ऑर्डर भी करने लगे। तो ये मार्केट धीरे धीरे और तेजी से बढ़ता जा रहा है। और Startup India की वेबसाइट पे जाएंगे तो एनवायरमेंटल इश्यूज पे अगर कोई Startup है तो उसको भी गवर्नमेंट सपोर्ट करती है। इसी बात पे नीचे लाइक का बटन ठोक दो। और अगर आप थोड़ा सपोर्ट भी करना चाहते हैं तो नीचे सुपर thanks का ऑप्शन है, आप वो कर सकते हैं, लेकिन वो ऑप्शनल है मेरे दोस्त। बढ़ता हूं मैं अपने टॉप वन की तरफ।
लोकेशन तो यही दिखा रहा है, दोस्त की शादी है, मस्ती से बजाना। हाँ। दुबे।
चौबे। दुबे।
और ये एक ऐसा आइडिया है जो ना केवल फ्यूचर में आप यूज करोगे बल्कि अभी आप यूज कर रहे हैं एक अलग तरीके से। 130/40 house number 4 busy colony मिसल स्कूल के सामने राइट वाली गली हाउस नंबर 42 के बगल में एक कुत्ता बैठा होगा, उसके ऊपर एक डोरबेल होगी और आप बजा देना। तो ऐसा एड्रेस कब तक आप बताते रहोगे डिलीवरी बॉयज को? लेकिन ये Startup ना केवल डिलीवरी बॉयज के लिए बल्कि एम्बुलेंस के लिए, पुलिस के लिए और शायद आगे आने वाले ड्रोन डिलीवरीज के लिए भी सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट Startup होने वाला है, जिसे हम कहते हैं जियो लोकेशन टैग। यानी आपका जो घर है अब वो डिजिटल हो सकता है। और ये मजाक नहीं है, ऑलरेडी एक Startup इसमें इम्प्लीमेंट हो चुका है जिसको बहुत से लोग यूज भी करते हैं। तो ये एक यूनिक आईडी होती है या एक कह सकते हैं नंबर होता है जो आपके जियो लोकेशन टैग बना दिया जाता है। यानी आपका घर किस जियो रीजन में है, वो सैटेलाइट पता लगाती है और उस हिसाब से वो एक यूनिक आइडेंटिटी नंबर बनाती है आपके एरिया का, और जहाँ पर आपका घर होगा वो नंबर आपकी यूनिक आइडेंटिटी होगी। तो आप अब जब भी ई कॉमर्स पे एड्रेस डालेंगे या कहीं भी एड्रेस डालेंगे तो आपको वो यूनिक आइडेंटिटी नंबर देना पड़ता है, ना कि आपका इतना बड़ा एड्रेस। तो ये आगे आने वाले समय में एम्बुलेंसेस को, पुलिस को एक बेहतर सिग्नल दे पाएगी और उन्हें घर ढूँढने में ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, जो इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। और अगर आपको भूख लग रही है तो वो भी एक इमरजेंसी है, तो डिलीवरी ऑप्शंस के लिए भी एक बहुत अच्छा मार्केट निकल के आता है। अगर आप सोच रहे हैं कि यार इसके ऊपर कौन सा Startup है, तो पता ऐप ऑलरेडी ये कर रहा है, और पता के अलावा मेपल स्पिन भी यही काम करता है। तो ये काम कैसे करता है? सिर्फ आपको तीन स्टेप की जरूरत है। आपको पहले जियो लोकेशन सेट करनी है अपने मैप के अंदर, जो आप ऑब्वियसली सैटेलाइट के थ्रू ही करेंगे। फिर आप अपना एक पर्सनलाइज्ड शॉर्ट कोड जो होगा वो बना देंगे अपने जियो लोकेशन का, और उस टैग के अंदर न केवल आपका एड्रेस होगा बल्कि आपकी वॉइस होगी, आपके वॉइस कमांड्स होंगे, आपके एरिया की, आपके लोकेलिटी की कुछ फोटोग्राफ्स भी होंगी, जिससे एक अंदाजा मिल सकता है कि आपको सही जगह कहाँ पहुँचना है। आपने हाल ही में देखा होगा कि जोमेटो में एक फीचर आपको दिखाई देता है वॉइस कमांड का।
गली नंबर सत्रह में चमकती हुई हरियाली, पेड़ और पत्तों के बीच से झांकता हुआ सूरज, चहचहाती चिड़िया और गिलहरियों के बीच बसा वो बड़ा सफेद घर, और बालकनी में मध्यम मध्यम से अपने गीले बाल सुखाती पीली सलवार कमीज में शर्मा जी की लड़की, उसके लहराते हुए बाल कभी दाएँ कभी बाएँ, और जैसे ही वो पलटी वैसे ही पलट के सामने वाले घर में आ जाना।
अब यही काम अगर उसे पहले से ही पता हो तो कितना बेहतर होगा, जो अपने आप में एक इकोनॉमिक बर्डन जो है वो कम करता है। आपके एड्रेस के लिए सर्विसेज पहुंचाना बड़ा आसान होता है और कार्बन एमिशन भी कम होता है, है ना मजेदार। लेकिन कभी सोचा है इन प्रॉब्लम्स का क्या सोल्यूशन है? तो वो लेफ्ट वाली वीडियो में मिल जाएगा, और राइट वाली वीडियो में जीरो कॉस्ट के अंदर आप कैसे बिजनेस बना सकते हैं वो वीडियो मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।